ओम श्रीमन्महागणाधिपतये नमः। ओम श्री सद्गुरुदेव भगवंताय नमः। ओम श्री गंगा दिव्ये नमः। ओम श्री सांब सदाशिवाय नमः। भगवान शिव जी के द्वारा बताया गया गंगा माता का एक दिव्य स्तोत्र, जिसका पाठ करने से कैसा भी रोग क्यों नहीं आ गया हो शरीर में, अपने आप वो दूर हो जाता है। भगवान शिव जी की कृपा से, उनके वचनों के प्रभाव से और गंगा माँ की कृपा से बड़े बड़े रोग दूर हो सकते हैं। ये अनुभूत किया हुआ स्तोत्र है। सभी साधक गण, सभी भक्तजन इस पाठ का लाभ लें और घर में बार बार इस पाठ को सुने। बड़े बड़े रोगों को दूर करने वाला ये पाठ है। ओम अथ श्री गंगा दशहरा स्तोत्रम। ओम नमः शिवाय गंगाये शिवदाये नमो नमः। नमस्ते विष्णुरूपिण्ये ब्रह्ममूर्ते नमोऽस्तु ते। नमस्ते रुद्ररूपिण्ये शाङ्कर्ये ते नमो नमः। सर्वदेवस्वरूपिण्ये नमो भेषजमूर्तये। सर्वस्य सर्वव्याधीनां विषक्श्रेष्ठे नमोऽस्तु ते। स्थास्नुजङ्गमसम्भूत विषहन्त्रे नमोऽस्तु ते। संसारविषनाशिन्ये जीवनाये नमोऽस्तु ते। तापत्रितयसंहन्त्रे प्राणेश्ये ते नमो नमः। शान्तिसन्तानकारिण्ये नमस्ते शुद्धमूर्तये। सर्वसंशुद्धिकारिण्ये नमः पापारिमूर्तये। भुक्तिमुक्तिप्रदायिन्ये भद्रदाये नमो नमः। भोगोपभोगदायिन्ये भोगवत्ये नमोऽस्तु ते। मन्दाकिन्ये नमस्तेऽस्तु स्वर्गदाये नमो नमः। नमस्त्रैलोक्यभूषाये त्रिपथाये नमो नमः। नमस्त्रिशुक्लसंस्थाये क्षमावत्ये नमो नमः। त्रिहुताशनसंस्थाये तेजोवत्ते नमो नमः। नन्दाये लिङ्गधारिण्ये सुधाधारात्मने नमः। नमस्ते विश्वमुख्याये रेवत्ये ते नमो नमः। बृहत्ये ते नमस्तेऽस्तु लोकधात्रे नमोऽस्तु ते। नमस्ते विश्वमित्राये नन्दिन्ये ते नमो नमः। पृथ्वे शिवामृताये च सुवृषाये नमो नमः। परापरशताढ्याये ताराये ते नमो नमः। पाशजालनिक्रन्तिन्ये अभिन्नाये नमोऽस्तु ते। शान्ताये च वरिष्ठाये वरदाये नमो नमः।
उग्राय सुखजग्धे च सञ्जीवन्ये नमोऽस्तु ते। ब्रह्मिष्ठाय ब्रह्मदाये दुरितग्ने नमो नमः। प्रणतार्ति प्रभञ्जिन्ये जगन्मात्रे नमोऽस्तु ते। सर्वापत्प्रतिपक्षाये मङ्गलाये नमो नमः। शरणागतदीनार्थ परित्राणपरायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमोऽस्तु ते। निर्लेपाये दुर्गहन्त्रे दक्षाये ते नमो नमः। परापर पराये च गङ्गे निर्वाणदायिने। गङ्गे ममाग्रतो भूया गङ्गे मे तिष्ठ पृष्ठतः। गङ्गे मे पार्श्वयोरेधि गङ्गे त्वय्यस्तु मे स्थितिः। आदौ त्वमन्ते मध्ये च सर्वं त्वं गाङ्गते शिवे। त्वमेव मूलप्रकृतिस्त्वं पुमान् पर एव हि। गङ्गे त्वं परमात्मा च शिवस्तुभ्यं नमः शिवे। य इदं पठते स्तोत्रं शृणुयाच्छ्रद्धयापि यः। दशधा मुच्यते पापैः कायवाक्चित्तसम्भवैः। रोगस्थो रोगतो मुच्येद्विपद्भ्यश्च विपद्यतः। मुच्यते बन्धनाद्बद्धो भीतो भीतेः प्रमुच्यते। सर्वान् कामान् वाप्नोति प्रेत्य च त्रिदिवं व्रजेत्। दिव्यं विमानमारुह्य दिव्यस्त्रीपरिवीजितः। गृहेऽपि लिखितं यस्य सदा तिष्ठति धारितं। नाग्निचोरभयं तस्य न सर्पादिभयं क्वचित्। ज्येष्ठे मासि सिते पक्षे दशमी हस्तसंयुता। संहरे त्रिविधं पापं बुधवारेण संयुता। तस्यां दशम्यामेतच्च स्तोत्रं गङ्गाजले स्थितः। य पठेद्दशकृत्वस्तु दरिद्रो वापि चाक्षमः। सोऽपि तत्फलमाप्नोति गङ्गां सम्पूज्य यत्नतः। ॐ जय जय श्री स्कंद महापुराणे काशी खंडे ईश्वर कथितं श्री गंगा दशहरा स्तोत्रम। बोलिए श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय, गंगे मात की जय। दोनों हाथ ऊपर उठा के नमक पार्वती पते हर हर महादेव। इस गंगा स्तोत्र के महात्म्य के प्रसंग में स्वयं भगवान शिव जी ने कहा है कि जो श्रद्धापूर्वक इस स्तोत्र को पढ़ता और सुनता है वह मन, वाणी और शरीर द्वारा होने वाले दस प्रकार के पापों से मुक्त हो जाता है। रोगी रोग से, विपत्तिग्रस्त विपत्तियों से मुक्त हो जाता है। बंधन में पड़ा हुआ अर्थात जेल आदि की कैद में पड़ा हुआ व्यक्ति बंधन मुक्त हो जाता है और भयभीत व्यक्ति भय से विमुक्त हो जाता है। यह इहलोक में सभी कामनाओं की प्राप्ति कर लेता है और यह स्तोत्र जिसके घर में लिख कर रखा हुआ हो, आजकल के जमाने में लिखा हुआ अर्थात ये रिकॉर्डिंग भी अगर किसी के घर में रखी हुई हो तो उसे कभी अग्नि, चोर और सर्प आदि का भय नहीं होता है। ये प्रणत जनों की समस्त पीड़ा का नाश करने वाला स्तोत्र है, क्योंकि पूज्य गुरुदेव ने भी सत्संग में कहा है, भगवान नारायण वेद्य हैं और जाह्नवी औषधि अर्थात गंगा माँ जैसी औषधि पूरी पृथ्वी पर और कहीं नहीं है। गंगा माँ का ये दिव्य स्तोत्र है। सभी साधक जन ज्यादा से ज्यादा इसको सुने और, और भक्तों में इसको प्रचार करने की सेवा का भी पुण्य अवश्य कमाएं और हमारे बापूजी सदा स्वस्थ रहें। इस शुभ संकल्प के साथ सभी भक्त इस स्तोत्र का पाठ, श्रवण आदि करें। हरिओम।